और मैं हूँ आपके साथ शिव कुमार मिश्रा। सबसे बड़ी बात होती है जब राज्य में मुख्यमंत्री कोई योजना लागू करते हैं और उस योजना का दारोमदार ऐसे लोगों के ऊपर हो, उन ऐसे संविदा कर्मियों के ऊपर हो जो उसमें चार चाँद लगा सकते हैं, मुख्यमंत्री की योजना में पंख लग सकते हैं, मुख्यमंत्री की योजना और ऊंचाइयों पर है जिसे वो चाहते हैं। स्कूल चलो अभियान, ये वही शिक्षा मित्र, ये वही अनुदेशक मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की उस हर इच्छा को पूरी कर सकते हैं जो उनकी इच्छा है। अनुदेशकों के ऊपर दबाव रहता है कि सौ छात्रों से विद्यालय में छात्र कम न हो जाएँ, अगर हो जाएँगे तो रिन्यूअल नहीं होगा। हालाँकि इस सब पर बातचीत हुई है और आज इस पर अनुदेशक संघ के प्रदेश अध्यक्ष जो दूसरे संगठन के हैं उनके नेता की भी मुलाकात होने की चर्चा है और बातचीत भी हुई है। और मैं आपसे पहले ही उम्मीद जता चुका था कि सरकार जैसे ही पहली मीटिंग होगी तो 2000 जो आपका मानदेय बढ़ा था वो जल्द आपको मिलने वाला है। साथ ही ट्रांसफर, पोस्टिंग, रिन्यूअल, इन दो तीन बातों पर अहम बात चल रही है। जल्द ही इस सब पर बातचीत होगी और जल्द एक अच्छी खबर भी मिलने वाली है। ग्राम प्रहरी को लेकर भी चर्चा शुरू हो चुकी है। उनका जो लेटर था वो पहुँचा दिया गया है जहाँ तक जाना चाहिए था। मुद्दा बड़ा खास है कि स्कूल चलो अभियान, जहाँ मुख्यमंत्री का एक सपना है और उस सपना को पूरा करने के लिए प्रदेश के अनुदेशक और शिक्षा मित्र, प्राथमिक विद्यालय के वो प्रधानाध्यापक, सहायक अध्यापक, जूनियर हाई स्कूल के प्रधानाध्यापक, सहायक अध्यापक, जहाँ इन बच्चों की भीड़ लाने में एक स्तंभ साबित होंगे, उन्हीं स्तंभों की बेकदरी क्यों? क्या 233 रुपया 33 पैसा से स्कूल चलो अभियान तो कामयाब हो सकता है, लेकिन उस घर के चूल्हे की आग जलना कामयाब नहीं हो सकता। उस अनुदेशक का आगमन, आवागमन उन 233 रुपया से पूरा नहीं हो सकता। सवाल एक नहीं अनगिनत हैं।
आज एक लेटर वायरल हो रहा था, मैंने भी पढ़ा। एक अनुदेशिका ने आज इस्तीफा सिर्फ़ इसलिए दे दिया कि सात हज़ार का वेतन, उसके बाद पारिवारिक कलह, कैसे निपटें। मैं उन सब माननीयों से भी पूछना चाहता हूँ कि आप जैसे ही चुनाव जीत जाते हैं, आपको वेतन मिल जाता है, पेंशन मिल जाती है, भत्ता मिल जाता है, और चार पाँच महीने के भीतर आप गाड़ी से गाड़ियाँ बदल लेते हैं। और उसके बाद जब अगला चुनाव आता है तब तक तो गाड़ियों का काफिला होता है। अरे ऐसा कोई जुगाड़ हो तो इन अनुदेशकों को भी बता दीजिए, शिक्षा मित्रों को भी बता दीजिए, असिस्टेंट प्रोफेसर को भी बता दीजिए, अरे उन सबको बता दीजिए, ताकि इन पर भी ऊपर वाले की असीम कृपा बनी रहे। जो कृपा आप पर ऊपर वाला करता है, कहाँ रुक जाती है वो कृपा? जो आपके ऊपर ज़्यादा हो जाती है, इनके ऊपर नहीं होती। अरे ये भी तो मानव है, ये भी हिंदुत्व के पुरोधा हैं, ये भी हिंदू धर्म के जानकार हैं। अभी नवदुर्गा का काम चल रहा है, सभी घर में पूजा पाठ हो रहा है, तो कृपा इन पर क्यों नहीं, आप पर ही क्यों ज़्यादा है? इसका कौन जवाब देगा? अरे भैया थोड़ी बहुत तो बढ़ाइए आगे। अनुदेशक दो सौ तैतीस रुपया मरा जा रहा है, असिस्टेंट प्रोफेसर डेढ़ सौ रुपया से तीन सौ रुपया में मरा जा रहा है, उसे भी टाइम पे वेतन नहीं। आपका वेतन तो टाइम पे मिलता है, कभी डिले नहीं होता, आपका भत्ता भी टाइम पे मिलता है, और तो और आपका यात्रा का व्यय भी टाइम पे मिलता है, लेकिन आप कभी नहीं बताते वो कमी। आप इस सब पर चर्चा कब करेंगे? मैं किसी एक पार्टी के लिए बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उन सभी माननीय जो 403 चुनकर इस उत्तर प्रदेश की जनता ने भेजे हैं, ज़िम्मेदारी आप सबकी है, किसी एक की नहीं। आप कब सदन में चिल्लाओगे कि अनुदेशक मारा जा रहा है भूखा, वो असिस्टेंट प्रोफेसर भूख से चिल्ला रहा है, वो ग्राम प्रहरी तिरासी रुपया में, अब उसमें क्षमता नहीं रही है, उसके पाँव जवाब दे चुके हैं, वो नहीं जा सकता अब थाने खबर लेकर आपकी, नहीं कर सकता मुखबिरी तिरासी रुपया में। बगल के राज्य चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी का दर्जा देती है। अब आप कहोगे फिर आपने एक नई बात निकाल ली, भैया बिहार सीमा पर लगता है, उसी की देख लीजिए क्यों वो ऐसा कर रहे हैं।
पर उपदेश कुशल वह तेरे, दूसरे को उपदेश देना, दूसरे के राज्यों के अपराध की अपने राज्य से समीक्षा करना, दूसरे राज्यों के विकास की अपने राज्यों से समीक्षा करना, लेकिन दूसरे राज्य में जो योजनाएँ लागू हैं, दूसरे राज्य में जो कर्मचारियों के लिए लाभान्वित योजनाएँ लागू हैं, उन पर नहीं चर्चा करना। इस बात के लिए कसम खा लोगे? अगर दूसरी पार्टियाँ भी कोई लाभान्वित योजनाएँ लाती हैं, उन पर भी चर्चा नहीं करोगे, लेकिन अगर वो कोई गलत काम करती हैं तो उस पर हंगामा ज़रूर खड़ा कर दोगे, उस पर क्वेश्चन मार्क ज़रूर लगा दोगे। बड़े से बड़े नेता शिक्षा स्वास्थ्य के रोज़गार के सवाल पर कन्नी काटने लगते हैं। क्यों? इस देश में शिक्षा नीति एक तरीके से क्यों लागू नहीं है? हर प्रदेश की अलग शिक्षा, उस प्रदेश में भी सीबीएसई बोर्ड, राज्य सरकार का बोर्ड, फला बोर्ड, ढिकाना बोर्ड, फिर भैया काहे की पढ़ाई है? और अगर कोई पढ़ाना भी चाहता तो उसे मानदेय नहीं मिलता। अभी लगातार अनुदेशक अपने वो जूनियर बच्चों के वीडियो हमें भेज रहे हैं, उनमें बच्चे भावुक होकर कह रहे हैं कि सर आप थे इसलिए हमारी ये शिक्षा यहाँ तक पहुँची है। और जब वो बच्चा भावुक होकर कहता है कि गुरुजी बहुत अच्छा पढ़ाते थे, और जब उससे पूछा जाता है कि तुम्हें पढ़ाने वाले को तनख्वाह कितनी मिलती थी, तो वो रो पड़ता है बच्चा। उसे पता है कि ये वही अध्यापक है जिसे 233 रुपया सरकार देती है। खामोशी कब तक सही है? बताने में शर्म आती है कि आखिर हम किस ओर जा रहे हैं। और अगर यही संविदा कर्मी, बेरोजगारी और इन सब का यही हाल रहा, तो मैं वादे के साथ आपसे कह रहा हूँ कि वो दिन दूर नहीं होगा जब श्रीलंका की तरह हम आपस में लड़ने झगड़ने लगेंगे एक एक रोटी और एक एक चाय के लिए। हालाँकि कुछ उच्चाधिकारियों ने इस ओर संकेत कर दिए।